हलो दोस्तों वेलकम बैक तू माई यूटूब चैनल सुरज पटेल एजूकेशन में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज का वीडियो काफी इंपोर्टन होने वाला है जैसे कि मैं आप लोगों को इधर एक उदे सावन जी का ट्वीट आया हुआ है वो ट्वीट में क्या ह है मैं सब कुछ आपको बताने वाला हूँ दोस्तों ये जो ट्वीट है उदे सावन जी ने फाइनल के इस्टूर्ट के लिए दिया ऊ ये चुछ लगों ने डाला हुआ था उसमें असल में उदे सावन ने जिस तरीके से कहा था कि फाइनले लेट के इस्टोन को सपोर्ट किया था उसमें पॉलिटिकल्स कुछ लोगों ने उनके उपर दबाव डाला हुआ था और उदे सावन जी ने इदम साफ साफ उसका रिपलाय देते हुए ये कहा था कि इसम लिख रहा होगा आपको ये किस टारिक का ये अपना न्यूज है इनका तो इन्हों ने इसमें इस पूरे लेटर में क्या बोला हुआ वो में आप लोगों को बता दू उदे सावन जी ने इतम साफ साफ का है कि जो हमारे मां कंडिशन चल रहा है नोक टाउन जिस तरीके से बढ़ता जा रहा है क्रोना वारेस बढ़ते जा रहा है उस परिस्तिती में फाइनल एर के स्टूरेंट का एक्जाम लेना सही नहीं हो पाएगा साथी साथ उन्होंने इदा खास बात बोली हुई थी कि जो आट मैं के दिन उन्होंने बोला अनौंस किया हुआ था कि फाइन स्टूरेंटों का एक्जाम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए हमारा महरास हमारा मुंबई उस हालत में है कि स्टूरेंट का एक्जाम लिया जा सकता है तो दोस्तों उन्होंने जो आट मैं के दिन या अनौंसमेंट किया था इस्टूरेंट के एक्जाम को लेके उन्हों उन्होंने ये भी कहा है कि फाइनल एर के स्टुड़न को हम डारेक्ली प्रमोट करेंगे तो हम भी जानते कि ये गलत होगा और ये कोविन नाइंटी का उनके उपर डबा लग जाएगा तो वो यूजी सीए से ये रिक्वेस्ट करें कि जो भी डिसीजन हो इसके उपर जल से जल लिया जाए और इसका आंसर इस्टुड़न लोगों को दिया जाए दोस्तों अगर इन सोट में बात करने जाओ तो उदेश सावन जी जितने भी फाइनल एर के स्टुड़न थे भाई उन लोगों को साथ सपोर्ट कर रहे हैं उनको हेल्प कर रहे हो भी ये चाहते है कि स्टुड़न का एक्जाम ना हो तो यार उदेश सावन जी को डेफिनेटली हम सब भी सपोर्ट करने चाहिए जितने भी स्टुड़न थे प्लिस उनको कमेंड करके उन्हें ठेंक्यू तो जरूर बोलिए और दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लिस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में चरूर सेर कीजिए फिर से मिलूंगा नए अपडेट के साथ थेंक्यू सो मच दोस्तों